जी हाँ दोस्तों, अमीरी का दुश्मन है मानसिक आलस, mental laziness. और इसलिए अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने मानसिक आलस, अपने mental laziness और अपने आराम करने की मानसिकता, लव ऑफ ईज की मानसिकता से आपको बाहर निकलना होगा। और यही बात ऑथर मिस्टर वैलस डी वाइटलस अपने book the science of getting rich के chapter 8 में बताते हैं। और chapter 8 का जो शीर्षक है वो है thinking in the right way, यानी कि सही तरीके से सोचना सीखो। और सही तरीके से सोचने का मतलब ये है कि सबसे पहले आप ये बिल्कुल एकदम क्लियर कर लो कि आप क्या चाहते हो, यानी कि आपका एकदम क्लियर गोल, लक्ष्य क्या है। आप जो कुछ भी चाहते हो, चाहे वो धन हो, दौलत हो, घर हो, गाड़ी हो, बंगला हो, कुछ भी हो, वो जो कुछ भी आप चाहते हो बिल्कुल भी स्पष्ट होना चाहिए कि वो चीज़ आपको क्यों चाहिए, कब तक चाहिए और वो कितना रीजनेबल है आपके लिए, आपकी क्षमताओं के अकॉर्डिंग। और एक बार जब ये क्लियर हो जाए कि आप वास्तव में चाहते क्या हो, तो उसके बाद वो मैसेज आपको अपने गॉड तक बहुत ही थैंकफुल, बहुत ही आभार के साथ, बहुत ही ग्रेटिट्यूड के साथ पहुंचा देना है कि हाँ, आप ये चीज़ चाहते हो और इसके लिए आप प्रेयर कर सकते हो, या फिर बहुत ही निष्ठा, बहुत ही ईमानदारी के साथ आप जो चाहते हो उसका पूरा पिक्चर अपने माइंड में बना लेना है और पूरा विश्वास रखना है कि आप जो चाहते हो वो आपको आपका जो गॉड है वो ज़रूर देगा। आपको किसी तरह का कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। ये जो डाउट है ये यहाँ पे सबसे बड़ा आपका दुश्मन साबित हो सकता है कि आप जो चाहते हो उसके प्रति अगर आप शंका रखते हो, डाउट रखते हो, तो वो चीज़ मिलने में आपको बहुत ज़्यादा मुश्किलें होंगी। लेकिन अगर आपके अंदर किसी भी तरह का कोई भी डाउट नहीं है, आपको पक्का श्योर है कि आप जो चाहते हो वो बहुत रीजनेबल है और वो चीज़ आप जरूर डिजर्व करते हो, तो आपका जो गॉड है वो आपको वो ज़रूर देगा, इसमें कोई शक नहीं है, भले ही वो चीज़ कितनी भी छोटी या कितनी भी बड़ी क्यों ना हो। प्रॉब्लम बस यहाँ पे यही है कि लोग चाहते हैं बट वो क्लियर नहीं चाहते हैं। वे अमीर होना चाहते हैं, वे धन दौलत चाहते हैं, वे सुखी रहना चाहते हैं, वे घूमना फिरना चाहते हैं, वे लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं। बट इस तरह की बातें तो हर कोई चाहता है कि वो लाइफ को एंजॉय करे, उसके पास अलग-अलग चीज़ें हो, वो अमीर भी हो, बट यहाँ पे क्लियर कोई भी नहीं है कि उसको एक्चुअल में उसकी जो अमीरी की परिभाषा है वो कितनी है, यानी कि वो कितना पैसा, कितना धन दौलत उसके पास आएगा तो वो अपने आप को अमीर मानेगा। क्योंकि अमीरी की परिभाषा अपने आप में बहुत ही पर्सनल है हर एक आदमी के लिए। मान लीजिए कोई आदमी हो जो अगर आज दस हज़ार रुपये कमा रहा है तो उसको पचास हज़ार की इनकम हो जाए तो वो अपने आप को बहुत ज़्यादा अमीर समझने लगेगा। लेकिन वहीं पे अगर कोई पचास हज़ार रुपये कमा रहा है तो जब तक वो पाँच लाख नहीं कमाएगा तब तक शायद वो अपने आप को उतना ज़्यादा अमीर नहीं समझे। तो इस तरह से अमीरी की जो परिभाषा है वो बिल्कुल अलग-अलग हो सकती है और इसलिए आप अपनी पर्सनल जो परिभाषा है अमीर होने की या जो आप चाहते हैं उसे पाने की, वो बिल्कुल भी क्लियर रखें। एक बार जब आपका माइंड क्लियर हो जाता है, आप पूरी शिद्दत से किसी चीज़ को चाहते हो कि हाँ आपको एग्जैक्टली यही चीज़ चाहिए, तो जैसा आपने सुना होगा कि अगर आप शिद्दत से चाहते हो तो पूरी कायनात वो चीज़ आपको देने के लिए आपकी हेल्प करती है। तो यहाँ पे भी यही होने वाला है। जब आप पूरी शिद्दत से और पूरी ईमानदारी से, पूरी निष्ठा से आप एक चीज़ को क्लियर कर लेते हो कि आपको यही चीज़ चाहिए, तो वो चीज़ आपको ज़रूर हासिल हो जाता है।
आपको तरीके मिल जाते हैं कि कैसे वो चीज़ हासिल होना है और प्रकृति आपको जो रास्ता है, जो शक्ति है, वो रास्ता आपको दिखा देती है कि आपको ये चीज़ कैसे हासिल होगी। बस अब दूसरी स्टेप यहाँ पे ये आती है कि आपका जो mental laziness है, मानसिक आलसपन है, या फिर जो आराम करने की आपकी आदत है, उससे आपको बचना है, क्योंकि ये आपका यहाँ पे दूसरा सबसे बड़ा दुश्मन है। और इनफैक्ट ध्यान से देखिए तो mental laziness यानी कि मानसिक आलसपन और आराम करने की जो मानसिकता है, ये ज़्यादातर लोगों को यहाँ पे गरीबी से बाहर नहीं निकलने देती है। मानसिक आलसपन से दूर रहने का मतलब ये है कि आपके अंदर अनुशासन होना चाहिए कि आपको जो काम जब करना है, मतलब आज जो काम आपने डिसाइड किया है, जो आपने प्लान बनाया है, जो लक्ष्य बनाया है, उसके हिसाब से आज के डेट में, आज के समय में जो काम आपको करना चाहिए, क्या आपने उस काम को उस समय किया या नहीं किया। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपका मन नहीं था आज काम करने का और इसलिए आपने आज के काम को कल पे डाल दिया और बाद में भी आपने ऐसा ही किया और अपने काम को आप टालते रहे। तो इस तरह की मानसिक आलसपन और कमजोरी की वजह से आप कभी भी अपने लक्ष्य को हासिल नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों बेसिकली इस चैप्टर में ऑथर ने एक सर्टेन तरीके से, एक निश्चित तरीके से सोचने के बारे में हमें बताया हुआ है कि अगर हम निश्चित तरीके से सोचते हैं, यानी कि दो चीज़ें करते हैं। पहली चीज़ तो ये है कि आपको यहाँ पे बहुत ही क्लियर तरीके से ये डिफाइन कर लेना है, निश्चित कर लेना है कि आपका लक्ष्य क्या है, आप एग्जैक्टली क्या चाहते हैं। और एक बार जब वो डिसाइड हो जाए तो आपका जो ज़्यादातर समय है, जो आपका मेजर टाइम है, वो उसी लक्ष्य के बारे में सोचते हुए, उसके ऊपर काम करते हुए आपका यहाँ पे निकलना चाहिए। अगर आप एक निश्चित लक्ष्य बनाकर उसके ऊपर काम करना शुरू कर देते हैं और अपना पूरा मैक्सिमम जो समय है वो उसी के ऊपर बिताते हैं, तो वो लक्ष्य में जो भी चैलेंजेस है, जो भी मुश्किलें हैं, वो धीमे-धीमे आपके लिए आसान होती चली जाएंगी। आपके लिए आगे बढ़ने का, सफलता की ओर जाने का जो दरवाज़ा है वो एक एक करके खुलता चला जाएगा। और इसी के साथ जो दूसरा इंपॉर्टेंट लेसन ये है कि जब आप लक्ष्य तय कर लेते हैं तो उसके बाद जो दूसरा चैलेंज है आपके लिए वो है अपने मानसिक आलसपन और अपने आराम करने की जो मानसिकता है इससे बाहर निकलना। और इस मानसिकता से बाहर निकलने के लिए आपको यहाँ पे बिल्कुल अपने आप को अनुशासित करना है। जो काम आपको जब डिसाइड हुआ है उस टाइम पे वो काम ज़रूर आपको कंप्लीट करना है, चाहे आपका मन हो या ना हो। आपने जो डिसाइड किया है, जब डिसाइड किया है उस काम को करना, तो उस टाइम पे उस काम को ज़रूर करें, क्योंकि जब आप अपने ज़रूरी काम को समय से करने लगते हैं तो इससे आपके अंदर एक अलग तरह का विश्वास आता है और वो विश्वास आपको सफलता की ओर आगे लेके जाता है। आपकी एक हैबिट डेवलप होती है और वो हैबिट सक्सेस हैबिट ही होती है। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो और लेसन आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।